चाचा ने खिलाया बाग बाग में घुस गया ajit pawar, ले गया वो सब कुछ तोड़ तोड़ और कर गया बंटा धार। चाचा ने खिलाया बाग बाग घुस गया ajit pawar, चाचा ने खिलाया बाग बाग में घुस गया ajit pawar.
अनिल बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, क्या बात है भाई, वाह।
रुको। हम्म, हा, हम्म, म्यूजिक जरूरी है।
म्यूजिक जरूरी है।
दिल ये क्या कह रहे हैं sharad pawar जी कि दिल ये रोता जाए हाय रे, दिल ये रोता जाए। क्यों? सींचा हमने पाला हमने, फल कोई दूजा खाए, हाय दिल ये रोता जाए। करनी का फल तुमने भोगा, पवार जी से कह रहे हैं हम कि करनी का फल तुमने भोगा, तुमने भी धोखे खूब दिए, जैसा बोया वैसा काटो, क्यों मनवा पछताए, दिल क्यों रोता जाए, हाय रे दिल क्यों रोता जाए।
हा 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 हा, बहुत अच्छे अनिल, कमाल, कमाल कर दिया, कमाल, वाह वाह वाह।
इस उम्र में धोखा खाया है जब हो गए अस्सी पार, चाचा ने खिलाया बाग बाग में घुस गया ajit pawar, चाचा ने खिलाया बाग बाग में घुस गया ajit pawar. और एक बात और कहना चाहता हूं सर, सुनिएगा भैया, जीवन में कोई भरोसा नहीं राजनीति का।
सुन ही रहे हैं।
कुर्सी आए जाए हाय रे, कुर्सी आए जाए, रिश्ते नाते सब मतलब के, हर कोई दाव लगाए, कुर्सी आए जाए। उद्धव की इस फुलवारी को शिंदे ने खाली कर डाला, और बिन मेहनत के मिल गई सीटें, बीजेपी मुस्काए, बीजेपी मुस्काए, हाय रे गठबंधन घबराए। कैसे? चिंता में पड़ गई ममता जी और राहुल नीतीश कुमार, चाचा ने खिलाया बाग बाग में घुस गया ajit pawar, चाचा ने खिलाया बाग बाग में घुस गया ajit pawar.
अनिल बहुत अच्छे भाई, कमाल है अनिल।
लेकिन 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 इस पे तो आपको भी आपको भी तो सीटें ज़्यादा मिलेंगी ना लड़ने के लिए।
असल बात हुआ क्या ना, <clears throat> सबसे बड़ी बात बम्बैया बात है, इन्होंने तो बम्बैया बात कह दी। ajit pawar अपने ही बाग को, ऐसी संगत का असर होता है, भारतीय जनता पार्टी की संगत ऐसी है कि आदमी अपने ही बाग को लूटने पे लग गया। आप इस चीज़ को देख लो, ये संगत थी। अगर ये भाजपा की संगत में जैसे ही आए अपनी क्या नाम पार्टी तोड़ने में लग गए। और दूसरी बात, वो जो sharad pawar है ना साहब, चौरासी साल के हैं, और बिहार का वीर कुंवर सिंह भी चौरासी साल के थे, या बिहारी बच्चे भी बैठे होंगे, मैं भी चौरासी साल की उम्र में बांका से निकला था, अंग्रेजों को लताड़ता हुआ, मारता हुआ, काटता हुआ रायबरेली तक पहुंच गया। कुछ अपनों ने गद्दारी कर दी उसके साथ, वरना दिल्ली पहुंच जाता। तो अभी कुर्सी आए जाए, अभी आप खेल खेल का अंत नहीं है, शुरुआत है।
आ, आप आपके आपकी पार्टी के साथ sharad pawar ने क्या किया था?
देखिए इतिहास, इतिहास में तो हमारे भाई क्या शहजाद भाई भी हमारे साथी थे, तो इतिहास को अगर आप ऐसा करोगे तो दिक्कत आ जाएगी।
हम्म।
देखिए, मुझे लगता है कि जब पार्टियाँ सिद्धांत केंद्रित न होकर संतान केंद्रित हो जाती है, पुत्र या पुत्री मोह में चली जाती है, तो फिर गुल जो गुलिस्तां है उनका उनका यही अंजाम होना है। और मुझे लगता है कि ये उनका आंतरिक मामला है।
अजय पुत्र उत्र ठीक है, भतीजा ठीक नहीं है, मतलब या भतीजा ठीक है पुत्र ठीक नहीं है।
नहीं आ, मैं आपको बताता हूँ, इसके बीच का मैं आपको मैं आपको अंतर बताता हूँ। शिवसेना के प्रमुख स्वर्गीय बाला साहेब ठाकरे ने उद्धव जी और राज जी दोनों को साथ में बिठाकर कहा था कि इन दोनों में से कोई भी सरकार में नहीं आएगा, पर वोट हमारे नाम पर लेने के बाद कैसे मुख्यमंत्री बनने की लालसा थी, तो उन्होंने अपने पिता के ही सारे संस्कारों को नकारने का काम किया। तो पिता के संस्कारों को नकारेंगे तो पार्टी ने आपको नकारा। इसीलिए पार्टी को परिवार समझो, पर परिवार केवल को पार्टी समझने की गलती करोगे तो फिर आपके बाग में लूटने वाले नहीं, बाग को आग लगाने का काम आप ही कर रहे हो।
आपके हवाले से मैं आपकी राहुल बाबा तक कुछ पहुंचाना चाहता हूं। दरअसल आप आपने खुद अभी जो
हमारे हवाले से नहीं, अपने हवाले से हमारे जरिए पहुंचा दीजिए, हवाला आपका है क्योंकि आप विरोधी पक्ष में।
नहीं नहीं आपके हवाले से क्यों, क्योंकि हम तो उनसे मिल नहीं पाते कभी भी। सुनिएगा,
नहीं नहीं राहुल जी बिल्कुल ओपन है, आप आइए, चलिए मेरे साथ।
हाँ जी जी, फिर तो बहुत अच्छी बात है आज।
सर सर हैवी व्हीकल को पेट्रोल ज़्यादा लगती है जाने में।
सुनिएगा सर जी, सुनिएगा प्रताप, कि तुम्हारे हाथ आते आते क्यों फिसली हैं सरकारें। राजपूत जी, तुम्हारे हाथ आते आते क्यों फिसली हैं सरकारें, तुम्हारे दल के नेता रोज बस आपस में ललकारें। बहुत नजदीक दिल्ली के है हरियाणा, वहां देखो अभी तो दूर है दिल्ली मगर निकली है तलवारें।
वाह वाह।
कल तीन चार दावेदार कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं प्रेस की कि हम सीएम बन रहे हैं। तो अभी तो दूर है दिल्ली, तो मैं यही कहना चाहता हूं, सुनिएगा। नहीं रखते खबर पल पल तो हम उड़ते परिंदे की, नहीं हम कुंडली रखते यहां हर एक बंदे की। बहुत खुश हो के बाबा कह रहे थे कल किसी से यूं, हमारी क्या बड़ी टेंशन बड़ी जो आज शिंदे की। अब वो, वो शिंदे की टेंशन में है, बोले हमारी क्या बड़ी, वो अपनी टेंशन उन्हें परवाह ही नहीं है। और आखिरी एक बात कहना चाहता हूं, जो आपके कद्दावर और जमीनों से जुड़े हुए लोग हैं उनको पार्टी में बने रहने दीजिए, तभी आप आ सकते हैं। तो मेरा एक संदेश पहुंचे, जरा सोचो विचारो तो कहां पर हो रही गड़बड़, किनारा कर गए राहुल क्यों तुमसे जुड़े धाकड़, किनारा कर गए तुमसे क्यों राहुल ये जुड़े धाकड़, तुम्हारा हाथ झटका फिर कमल दल में हुए शामिल, बने सिरमौर जो पंजाब में थे आपके जाखड़, सुनील जाखड़। मतलब इतना कद्दावर नेता आपने गंवा दिया, एक बड़ा नेता, और उसको बहुत बड़ा मौका मिलना चाहिए था।
आप ही के लिए आपने संदेश किया तो मैंने भी बैठे बैठे दो तुकबंदी लिखी है, आप अगर इजाजत दे दे तो, हैं?
हाँ जी जी,
स्वागत।
और इसी बहर पे है आपकी।
अरे सर स्वागत, स्वागत,
हम्म।
अरे वाह।
कहते हैं ना कि कोई राहुल कहता है, कोई गांधी समझता है, पर इस जनता की बेचैनी को वो साथी समझता है।
क्या बात, को बस क्या बात,
उससे आस है इतनी और उसके संघर्ष हैं कितने, जो उससे आस है इतनी उसके संघर्ष हैं जितने, ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है, ये
क्या बात है।
वाह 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 वाह।
तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है।
नहीं नहीं, ये, ये आप ये कहिए, ये तेरा दल समझता है या मेरा दल समझता है?
नहीं नहीं, ये ये।